देश का नौजवान इसलिए पढ़ता है ताकि वो सम्मान के साथ रुजगारी पा सके नरेंद्र मूदी ने 2014 के लोकसवा चुनाओं में देश के सामने एक बहुत बड़ा वादा किया था कि मैं हर साल दो करोड नोकरी आदूंगा लेकिन नरेंद्र मूदी की गलत नितियों की वज़े से आज देश के सिक्सित नौजवान बेरुजगार होते जा रहा है एक आकड़े के मताविक पिछले साल नम्बे हजार नौजवानों ने बेरुजगारी के चलते आत्म हत्या किये और एक आकड़ा ये भी कहता है कि आज देश में करोडो नोजवान बेरुजगार है नरेंद्र मूदी जी आपने इस देश को ठगने का काम किया है इस देश के नोजवान को बेवकुब बनाने का काम किया आज आपका जन्मदीन और देश के करोड़ो नौजवान बेरोज़गारी दिन के रुप में मना रहे हैं हम कॉंग्रेस पार्टी देश के नौजवान के साथ खड़े हैं उसके अधिकार की लड़ाई में कब्दे से कंधा मिलाकर उसके साथ खड़े रहें आप देश के नौजवान को रोज़गार दीजी नहीं तो सत्ता खाली कर दीजी